lalu family पर मुसीबतों का सिलसिला अभी थमा नहीं है। कुछ ही दिन पहले आई एक रिपोर्ट के अनुसार यह कहा जा रहा है कि जल्दी ही lalu family से जुड़े 128 करोड़ के दस्तावेज और प्रॉपर्टी जो हैं उसे सील किया जा सकता है। पूरा मामला हम आपको बताते हैं। बेनामी सौदे निषेध संशोधन कानून के तहत Income Tax डिपार्टमेंट ने 17 प्रॉपर्टीज को तत्कालिक रूप से अटैच करने की पुष्टि की है। इसकी कुल कीमत करीब 128 करोड़ रुपए है। अटैच की गई प्रॉपर्टी Lalu Yadav के करीबी संबंधियों के कथित रूप से शेल कंपनी की मदद से यूपीए शासनकाल में उनके रेल मंत्री रहने के दौरान खरीदी थी। बाद में इन संपत्तियों को लालू प्रसाद यादव की पत्नी राबड़ी देवी और उनके बेटे बिहार के पूर्व डिप्टी सीएम tejashwi yadav, बेटी चंदा, मीसा और रागिनी तथा दामाद शैलेश के नाम ट्रांसफर कर दिया गया था। सूत्रों ने बताया कि इन संपत्तियों को अटैच किए जाने के बाद Income Tax डिपार्टमेंट उन पर कब्जा कर सकती है। हालांकि विभाग चाहे तो उन उनके अंदर रह रहे लोगों को सुनवाई पूरी होने तक किराए पर रहने की अनुमति दे सकती है। आयकर विभाग के एक वरिष्ठ अधिकारी ने कहा कि इन संपत्तियों की कुल कीमत करीब एक सौ सत्ताईस दशमलव सात पाँच करोड़ रुपए है। इनमें पटना में निर्माणाधीन मॉल, दिल्ली में आलीशान घर और दिल्ली एयरपोर्ट के पास ढाई एकड़ में फैला फार्म भी शामिल है। इन संपत्तियों को पिछले साल सितंबर में आयकर विभाग ने अटैच किया था और बेनामी कानून के तहत चार मामले दर्ज किए थे। सूत्रों ने बताया कि लालू के निकट सहयोगी ने चार शेल कंपनियों का गठन किया और उन्हीं कंपनियों के नाम से यह संपत्ति खरीदी। उन्होंने कहा कि इन संपत्तियों को खरीदने के लिए पैसे सेल कंपनियों ने जारी किए थे। इसके बाद बहुत कम कीमत पर इसे लालू परिवार के नाम ट्रांसफर कर दिया गया। बता दें कि अगर लालू प्रसाद यादव का परिवार बेनामी कानून के तहत दोषी पाया गया तो उसे सात साल की सजा और संपत्ति की बाजार कीमत का पच्चीस फीसदी हिस्सा जुर्माने में देना होगा। तो सीबीआई ईडी के साथ अब Income Tax भी लालू परिवार पर सख्त है और ऐसी बातें सामने आ रही हैं कि अगर कार्रवाई सही रूप से हुई तो जल्दी ही लालू परिवार से जुड़े जो एक सौ सत्ताईस दशमलव सात पाँच करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी है उसे सील कर दिया जा सकता है। आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक करें, यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाएं।